हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ egg curry की रेसिपी शेयर करूंगी। बिल्कुल ढाबा स्टाइल आज मैं egg curry बनाऊंगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। अभी इसके लिए मैंने पहले से अंडे बॉईल करके रखे हुए हैं, तो अभी इसे फ्राई करेंगे। इसमें थोड़ी सी हल्दी, लाल मिर्च और थोड़ा सा नमक ऐड करें। इससे अंडे का कलर भी अच्छा आता और टेस्टी भी लगता। एक से दो मिनट तक इसे फ्राई करें। जब इनका कलर गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इन्हें निकाल लें। तो देखिए अब इसका कलर गोल्डन ब्राउन हो गया और इसे निकाल लें। अब इसी पैन में हम तड़का लगाएंगे। एक चम्मच जीरा ऐड करेंगे और कटा हुआ लहसुन एक कली ब्राउन कलर का हो गया। तो अभी इसमें हम दो बड़े प्याज ऐड कर देंगे जो मैंने पहले से ही ग्राइंड करके रखा हुआ था। इसे भी अच्छे से मिक्स करें। और अभी मैंने एक टुकड़ा इसमें अदरक का ऐड किया जो भी मैंने पीसा हुआ था पहले। इसे लगातार आप चलाते रहे। मैंने तीन हरी मिर्ची ऐड करी और अभी मैंने दो बड़े टमाटर की प्योरी भी ऐड कर दी इसमें। इसे भी चलाते रहे कि नीचे चिपके ना ये मसाला। एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच नमक, लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच और ये थोड़ी सी आधा चम्मच मेथी, काली मिर्च, धनिया पाउडर और ये गरम मसाला ऐड किया और ये लास्ट में मैंने हींग ऐड किया। इन सब मसालों को अच्छे से मिक्स कर लें और लगातार चलाते रहें। मीडियम फ्लेम पे मसाले को अच्छे से भूनें। अभी थोड़ा सा इसमें मैंने पानी ऐड कर दिया कि मसाला अच्छे से पक भी जाए और नीचे चिपके भी ना। मसाले को लो टू मीडियम फ्लेम पे ही अच्छे से भूनें। अभी मैं इसे कवर करके रखूँगी दो से तीन मिनट के लिए। इसमें मैंने एक चम्मच बेसन का ऐड किया कि इसकी ग्रेवी थिक बने। तो ये ऑप्शनल है अगर आप डालना चाहो तो। और थोड़ा सा पानी ऐड किया कि मस, मसाले में अच्छे से मिक्स हो जाए बेसन। और फिर से ढक के रख दिया इसे दो से तीन मिनट तक पकाए मीडियम फ्लेम पे। और इसे उसके बाद चलाते रहें, चेक करें। अभी प्याज टमाटर का मसाला हो गया तो अभी इसमें हम अंडे भी ऐड कर देंगे। Egg curry आप घर पे इज़िली बना सकते हो और सारी चीज़ें अवेलेबल होती तो ये घर की चीज़ों से ही बनाए हैं, सारे मसाले घर के थे। तो देखिए अभी इसे अच्छे से मिक्स करें। इसमें पानी अपने हिसाब से आप ऐड करें। मैंने इसमें एक गिलास पानी ऐड किया। अभी इसे चार से पाँच मिनट तक पकाएंगे इसे और अच्छे से मसाला मिक्स हो जाए, अंडे में भी रच जाए। तो अभी ढक्कन लगा के इसे चार से पाँच मिनट के लिए मैं रखूँगी। ये सब्ज़ी अब हो गई है तो अभी इसमें मैं लास्ट में नींबू ऐड करूँगी। नींबू की खटास भी अच्छी अच्छी लगती और टेस्ट भी अच्छा आता, थोड़ा सा खट्टा नमकीन तीखा। तो ज़रूर बनाइए। अभी मैंने इसे गार्निश कर दिया हरे धनिया के साथ। आप भी बनाइए रेसिपी और अपना एक्सपीरियंस शेयर करें।